말 거야?
Hello guys, welcome to horrorland. तो आज हम 2012 में रिलीज होने वाली एक ऐसी कोरियन मूवी के बारे में बात करने वाले हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा ब्रूटल है, जिसने अपने साइकोपन को शांत करने के लिए बहुत ही अलग अलग तरीके के और घिनौने क्राइम किए, लेकिन फिर भी वो बच गया। तो आगे इस मूवी की कहानी में क्या हुआ, चलिए आइए वीडियो में देखते हैं।
जो लोग इस वीडियो को देखने के बाद में चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते, वो तीन दिन में गायब हो जाते हैं।
तो इस मूवी की कहानी शुरू होती है चोई नाम के एक फेमस प्लास्टिक सर्जन से, जो कि एक लड़की के ऊपर प्लास्टिक सर्जरी करने से पहले उसकी बॉडी के ऊपर लाइंस ड्रॉ कर रहा था। doctor उसकी बॉडी के हर पार्ट में लाइंस को ड्रॉ करता है, मतलब कि वो उस लड़की की पूरी पर्सनालिटी को बदलने वाला था। तो आखिर ये प्लास्टिक सर्जरी किस लड़की के ऊपर हो रही थी, हमें ये तो नहीं दिखा जाता है, लेकिन doctor चोई के हाथ में हम एक लड़की की फोटो को नोटिस करते हैं। तो आखिर ये लड़की कौन है, ये हमें आगे पता चलने वाला है, तो वीडियो को एंड तक देखना। doctor फिर सर्जिकल नाइफ से लड़की की बॉडी को काट काट कर प्लास्टिक सर्जरी करना शुरू करता है। सीन यहीं पर कट होता है और कहानी कुछ दिनों के बाद से शुरू होती है, जहाँ पर हम उसी फोटो वाली लड़की को देखते हैं और उस लड़की का नाम जुंग था और ये लड़की doctor की ही पत्नी थी। जुंग doctor चोई के लिए हर काम को परफेक्टली किया करती थी। चोई उसको जैसा देखना चाहता था वो उसी के हिसाब से रेडी भी होती थी और वो छोटी छोटी बातों पर गुस्सा होने वाला इंसान था। चोई जुंग को ब्यूटीफुल कहता है, लेकिन जुंग उस बात पर हंस देती है। तो इस बात को लेकर भी चोई जुंग के ऊपर बहुत ही गुस्सा होता है। चोई को उन लोगों से नफरत थी जो कि उसकी बातों को सीरियसली नहीं लेते हैं और वो उसके ऊपर हंस देते हैं। तो अब बिना गलती के भी जुंग चोई से माफी मांगती है। फिर चोई जुंग के दिए हुए टाई को लेकर उस पर गुस्सा करने लगता है। चोई के गुस्से से जुंग डर भी जाती है। अब ऑफिस जाने से पहले चोई उसके बिहेवियर के लिए जुंग से माफी मांगता है। चोई उसे ये भी कहता है कि उसे आज घर आने में देर हो जाएगी क्योंकि आज उसको बहुत सारी सर्जरीज करनी है। जुंग आने से पहले उसे कॉल करने को कहती है ताकि वो सही टाइम पर उसका डिनर रेडी कर पाए। अब चोई जुंग के हाथों को टच करता है और कहता है कि वो उसके लिए सब कुछ है, तो इसलिए वो उसे कभी भी धोखा नहीं दे। लेकिन जुंग के बिहेवियर से ही हमें साफ दिखाई दे रहा था कि जुंग को चोई का टच करना बिल्कुल भी पसंद नहीं था। चोई के जाने के बाद में हम जुंग का एक अलग ही रूप देखते हैं। उसे चोई के हिसाब से रेडी होना बिल्कुल भी पसंद नहीं था, तो इसीलिए वो चोई के पसंद के पहने हुए कपड़ों को भी उतार देती है और अपने बालों को भी अपने हिसाब से खोल लेती है। जुंग स्मोकिंग भी कर रही थी और चोई को गाली भी दे रही थी। चोई को जो म्यूजिक पसंद था उससे भी जुंग नफरत करती थी और तो और चोई के ऑफिस जाने के बाद ही जुंग ठीक से सांस ले पाती थी। तभी जुंग को उसके बॉयफ्रेंड यंग का कॉल आता है और अपने पति की थोड़ी बहुत बुराई करने के बाद में जुंग योंग को अपने घर पर बुला देती है। अब कुछ टाइम के बाद में योंग चोई के घर पर आता है, जिसे जुंग घर के अंदर लेकर जाती है। यहाँ पर हम ये भी देख पाते हैं कि चोई घर के बाहर छुपकर अपनी पत्नी जुंग के ऊपर नजर रखे हुआ था।
क्योंकि शायद उसे बहुत पहले से ही जुंग की इन हरकतों के बारे में पता चल चुका था। अब घर के अंदर आने पर यंग और जुंग रोमांस करने में बिजी थे। दोनों बेडरूम के अंदर जाते हैं और दोनों बेडरूम में इंटीमेट होते हैं। यहाँ पर चोई चुपचाप घर के अंदर घुस जाता है और उनकी आवाजों को फॉलो करके चोई बेडरूम तक जाता है और वो अंदर जाकर उन दोनों को इंटीमेट होते हुए देख लेता है। उसे उन दोनों को एक साथ देखकर बहुत ही गुस्सा आता है और गुस्से में चोई एक टूल बॉक्स से एक हैमर निकालकर दोनों को मारने वाला था कि तभी डोरबेल बजने के कारण चोई छुप जाता है। यहाँ पर दरवाजे पर जुंग की मदर सुल आई हुई थी और किसी को कुछ भी पता चलने से पहले जो पीछे के दरवाजे से घर के बाहर निकल जाता है। अब अपनी माँ के आने के बाद जुंग योंग को भी पीछे के दरवाजे से घर से जाने को कह देती है। जुंग से दरवाजा नहीं खुल रहा था तो इसलिए सुल खुद ही पासवर्ड डालकर दरवाजे को खोलकर घर के अंदर आती है। फिर घर के अंदर आते ही सुल योंग को घर से भागते हुए देखती है। वो योंग को पकड़ने वाली थी, लेकिन जुंग उसे रोक लेती है। वो सुल को बताती है कि उसका योंग के साथ में अफेयर चल रहा है और इस बात को सुनकर सुल भी शॉक्ड थी, क्योंकि वो ये नहीं चाहती थी कि जुंग कोई भी गलती करके उनका प्लान खराब कर दे। यहाँ पर हमें ये भी पता चलता है कि दोनों माँ बेटे कुछ प्लान कर रही थी। हमें पता चलता है कि सुल ने सिर्फ पैसों के लिए अपनी बेटी की शादी उसकी उम्र से बड़े आदमी चोई के साथ में करवाई थी और चोई के ही पैसों से सुल ने एक घर और एक कार भी खरीदी थी। लेकिन जुंग चोई के साथ में रहकर अब थक चुकी थी। वो हर दिन चोई के हिसाब से नहीं रहना चाहती थी। उसे तो चोई के साथ में रात को इंटीमेट होने में भी घिन आती थी, क्योंकि शादी से पहले उसे नहीं पता था कि चोई इतना ज्यादा पागल इंसान होगा। जुंग अब चोई को डिवोर्स देकर आजाद होना चाहती थी ताकि वो अपनी लाइफ पहले जैसे जी पाए। लेकिन सुल जुंग को कुछ सालों तक चोई के साथ में रहने को कहती है ताकि उसे डाइवोर्स के बाद में चोई से अच्छा खासा पैसा मिले। लेकिन जुंग ने अपना मन बना लिया था कि वो जल्दी ही चोई को डिवोर्स देने वाली है। यहाँ पर हम देखते हैं कि जब योंग जुंग के घर से बाहर निकलता है तो अपनी कार में बैठकर चोई उसका पीछा करता है, जहाँ पर वो एक जिम के पार्किंग लॉट में आता है। योंग लिफ्ट में जाता है और चोई भी लिफ्ट को रोककर लिफ्ट के अंदर चला जाता है। योंग को मारने के लिए चोई ने अपने पास में एक हैमर रखी हुई थी। योंग को देखने के बाद में चोई को योंग और उसकी वाइफ जुंग के इंटीमेट मोमेंट याद आते हैं और गुस्से में वो योंग को मारने वाला था, लेकिन सही टाइम पर लिफ्ट फ्लोर पर आकर रुक जाती है और योंग जिम के अंदर चला जाता है। चोई भी योंग के पीछे जिम के अंदर जाने वाला था, लेकिन रिसेप्शनिस्ट उसे रोक लेती है क्योंकि चोई के पास में जिम की मेंबरशिप नहीं थी। रिसेप्शनिस्ट से चोई को पता लगता है कि योंग एक जिम ट्रेनर है और बात करते करते अचानक चोई के हाथ से हैमर गिर जाता है। वो रिसेप्शनिस्ट उसे देख लेती है और हैमर को देखकर उसे बड़ा ही अजीब लगता है। अब चोई गुस्से में अपने ऑफिस में आता है। उसकी एक नर्स चोई को केबिन के अंदर आकर उसके शेड्यूल के बारे में बताने लगती है। चोई तुरंत नर्स को सर्जरी रूम को रेडी करने को कहता है। उस सर्जरी रूम में सुली नाम की एक लेडी की आईलिड सर्जरी होने वाली थी और नर्स देखती है कि चोई के हाथ पहली बार कांप रहे थे, तो इसीलिए वो चोई को बाहर बात करने के लिए ले जाती है। लेकिन चोई को खुद होश नहीं था कि उसके हाथ कांप रहे थे।
उसके मुताबिक उसने आज तक कभी भी खराब ऑपरेशन नहीं किया था और उससे कोई भी गलती हो ही नहीं सकती थी। चोई नर्स को डांटकर ऑपरेशन रूम के अंदर जाने को कहता है, लेकिन ऑपरेशन रूम में चोई सुली के फेस में जुंग का फेस हेलुसिनेट करने लगता है, तो इसलिए गुस्से में चोई सुली का ही गला दबाने लगता है और उसे बुरी बुरी गालियां भी देने लगता है। सुली डर के मारे ऑपरेशन रूम से बाहर आकर अपने बॉयफ्रेंड के पास में जाती है और उसे बताती है कि चोई ने उसके ऊपर हमला किया था। सुली के गले में चोई के हाथों के निशान भी पड़ गए थे, तो इसलिए हेड नर्स और नर्स सुख दोनों को शांत करने की कोशिश करने लगती है, लेकिन सुली का बॉयफ्रेंड चोई को पीटकर गाली देकर वहां से चला जाता है। पर हम देखते हैं कि इन सारे हंगामों की वजह से चोई के ऊपर कुछ भी फर्क नहीं पड़ा था। चोई का बिहेवियर देखकर बाकी के पेशेंट भी वहां से चले जाते हैं और खुद को शांत करने के लिए चोई कोई इंजेक्शन अपने अंदर इंजेक्ट करता है। इधर हेड नर्स किम और सुख को शाम की सारी अपॉइंटमेंट कैंसिल करने को कह देती है। वो चोई के साथ में 10 सालों से काम कर रही थी और वो चोई के गुस्से को अच्छी तरीके से जानती थी। हेड नर्स चोई से बात करने जाती है, लेकिन उससे पहले चोई अपने कैबिन से बिल्कुल नॉर्मल होकर बाहर आता है। चोई ऑफिस से चला जाता है और बाकी की नर्स को भी काम खत्म होने के बाद में वो अपने अपने घर जाने को कह देता है। सभी नर्सेस को चोई पागल लगता है क्योंकि आज तक कभी भी उनका स्टाफ चोई के साथ में डिनर पर नहीं गया था। चोई हमेशा ही उन पर अपना गुस्सा निकाला करता था। फिर इधर हम देखते हैं कि एक डिलीवरी बॉय जुंग के पास में फूड डिलीवर करने आता है। मतलब कि जुंग चोई के लिए खाना भी खुद ही नहीं बनाया करती थी, बल्कि वो बाहर से उसके लिए खाना मंगवाती थी। दूसरी तरफ योंग से मिलने के लिए उसके जिम में सुल आती है और योंग उससे बात करने जाता है। सुल योंग को थप्पड़ मारकर उसकी बेटी जुंग से दूर रहने को कह देती है और ये भी कहती है कि अगर योंग फिर से जुंग से मिला तो सुल उसे मारने की धमकी भी देती है, लेकिन योंग सुल की धमकियों से डरने वाला नहीं था। यहाँ पर हम देखते हैं कि चोई दूर से उन दोनों पर नजर रखे हुए था। फिर कुछ टाइम के बाद में सुल जब घर पर थी तो चोई उससे मिलने के लिए आता है और सुल इस तरीके से अचानक से चोई को अपने घर पर देखकर हैरान थी। दोनों एक दूसरे के हालचाल पूछते हैं और सुल चोई को अपने घर के अंदर लेकर जाती है। चोई सुल से कहता है कि उसने जो अपनी बेटी उसे दी है वो उसकी कीमत कभी भी नहीं चुका सकता है। चुल उसे ये भी कहती है कि आज वो चोई के घर पर उसका पसंदीदा खाना लेकर आई थी। तब चोई उसे कहता है कि जुंग ने उसे कहा था कि सुल को बोटॉक्स करवाना है, तो इसीलिए वो सबसे अच्छा बोटॉक्स उसके लिए लेकर आया है ताकि सुल घर पर ही कंफर्टेबल होकर अपनी बोटॉक्स सर्जरी करवा ले। सुल को इस बात की खुशी थी कि वो इतना कॉस्टली बोटॉक्स फ्री में करवा पाएगी। फिर चोई के कहने पर सुल सोफे पर लेटकर अपनी आंखें बंद कर लेती है। चोई फिर सुल की आंखें खोलने को कहता है और तब वो देखती है कि चोई इंजेक्शन से उसके ऊपर वार करने वाला है। वो कुछ भी कर पाती उससे पहले ही चोई बोटॉक्स का इंजेक्शन सुल की आंखों में घुसा देता है। सुल खुद को बचाने की बहुत कोशिश करती है, लेकिन वो खुद को बचा नहीं पाती है और कुछ ही टाइम में वो तड़प तड़प कर वहीं पर मारी भी जाती है। अब सुल का मर्डर करने के बाद में रात को चोई अपने घर पर वापस आता है। जुंग ने उसके लिए डिनर रेडी किया हुआ था, लेकिन चोई कोई स्पेशल मीट लेकर आया था जिसे वो जुंग को बनाने को कहता है और साथ ही में उसे वाइन भी लेकर आने को कहता है। मीट लाने की वजह से जुंग को थोड़ा गुस्सा आ रहा था, लेकिन वो चोई के सामने गुस्सा नहीं दिखा सकती थी। फिर कुछ देर के बाद में दोनों डिनर टेबल के ऊपर बैठे हुए थे। जुंग मीट को पका रही थी, लेकिन वो किस चीज़ का मीट था इस बात की जुंग को खबर नहीं थी।
तब चोई उसे कहता है कि ये एक बीफ का मीट है जो कि बहुत ही ज़्यादा रेयर है और हर किसी को ये खाने को नहीं मिलता है। चोई के कहने पर जुंग मीट को खाती है और उसे भी उस मीट का टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। जुंग चोई को भी मीट खाने को कहती है, लेकिन चोई को मीट पसंद नहीं था, तो इसीलिए वो उसे खाने को मना कर देता है। एक के बाद एक मीट खाने लगती है और जुंग को मीट खाता हुआ देखकर चोई को बहुत ही ज़्यादा खुशी हो रही थी। अब चोई स्माइल करते हुए जुंग को बेवकूफ़ कहता है क्योंकि जुंग इस मीट को बीफ समझ के खा रही थी। चोई फिर अपने पास से सुल का कान निकालकर जुंग के सामने रखता है और यहाँ पर हमें पता चलता है कि चोई ने सुल के कुछ बॉडी के पार्ट का मीट जुंग को खिला दिया था। सुल के घर पर हम उसकी कटी हुई बॉडी को देखते हैं। इस बात को सुनकर जून को उल्टियाँ होने लगती है कि उसने अपनी माँ का मीट खाया है। चोई फिर उसे बताता है कि उसे उसके अफेयर के बारे में पता चल गया है। उसने खुद जुंग को उसके घर पर उसके ही बेडरूम में उसके ही बेड पर योंग के साथ में इंटीमेट हुआ देखा था। जुंग समझ गई थी कि सच जानने के बाद में चोई उसे जान से मार भी सकता है, तो इसीलिए सेफ्टी के लिए वो एक चाकू उठा लेती है। तब चोई एक टूल से जुंग के सर पर वार करके उसे जख्मी कर देता है और उससे जुंग बेहोश हो जाती है। चोई उसे घसीट कर अपने बेसमेंट पर लेकर जाता है, लेकिन वो इतनी आसानी से जुंग को मारने वाला नहीं था। वो जुंग से और भी बदला लेना चाहता था। फिर चोई जुंग के सामने एक फ्लावर लेकर आता है जो कि एक पॉइजनस फ्लावर था। जुंग के धोखे को याद करके चोई रोने लगता है और चोई ने अपने हिसाब से खूबसूरत बनाने के लिए अपनी पूरी ज़िंदगी लगा दी थी। फिर अगले दिन हम चोई के क्लिनिक को देखते हैं, जहां पर उसकी हेड नर्स चोई के कल के बिहेवियर को देखते हुए किम से सभी अपॉइंटमेंट को कैंसिल करने को कहती है। तभी वहां पर चोई आता है जो कि नॉर्मल दिनों से बहुत ही ज़्यादा खुश लग रहा था और उसकी नर्सेस ने भी उसे कभी भी इतना ज़्यादा खुश नहीं देखा था। चोई अपनी हेड नर्स से सभी पेशेंट को उनके पास भेजने को कहता है और कल जो भी काम वो पूरा नहीं कर पाया वो चोई आज पूरा करना चाहता था। लेकिन हेड नर्स को पता था कि चोई के दिमाग में जरूर कुछ ना कुछ चल रहा है, क्योंकि उसने चोई का ऐसा मूड स्विंग कभी भी नहीं देखा था। दूसरी तरफ यंग ने कई बार जुंग को कॉल और मैसेज किया था, लेकिन उसने उसका जवाब नहीं दिया था। योंग को कुछ भी पता नहीं था कि कल रात को जुंग के साथ में क्या क्या हुआ था। योंग जुंग से मिलने के लिए उसके घर के बाहर खड़ा था। अब दूसरी तरफ चोई सुख से नेक्स्ट पेशेंट को उसके पास में भेजने को कहता है और उसके बाद में चोई के पास में एक बहुत ही खूबसूरत पेशेंट आती है जो कि चोई को बहुत पसंद आती है और चोई उस लेडी से बहुत ही अच्छी तरीके से बातें करता है। उस लेडी का नाम यून था और वो उनके पास में ब्रेस्ट फिलर करवाने आई थी। फिर चोई यून को उसके ब्रेस्ट दिखाने को कहता है। यून doctor के कहे अनुसार ठीक वैसा ही करती है और तब जोई उसके ब्रेस्ट को बहुत ही अजीब तरीके से टच करता है और वो उनको किस भी करता है। यून भी चोई से फ्लर्ट कर रही थी और वो उसको उसकी वाइफ के बारे में पूछती है। तब चोई बताता है कि वो अपनी वाइफ को ठिकाने लगा देगा, जो बात यून को बहुत ही ज़्यादा अजीब लगती है। दूसरी तरफ योंग को उसके जिम के रिसेप्शनिस्ट से पता चलता है कि कल कोई आदमी हैमर लेकर उसके पीछे आया था और वो उसके बारे में पूछ भी रहा था। रिसेप्शनिस्ट जोंग को बताती है कि वो आदमी उसी के साथ में लिफ्ट में था और तब योंग को समझ में आता है कि वो आदमी कौन है। योंग को पता था कि जुंग का हस्बैंड एज में उससे बहुत ही बड़ा है और वो एक फेमस प्लास्टिक सर्जन है, लेकिन योंग को पता नहीं था कि चोई कैसा दिखता है, तो इसलिए वो इंटरनेट पर चोई के नाम को सर्च करने लगता है। अब कुछ देर के बाद चोई के क्लिनिक के एडवर्टाइजमेंट के साथ में योंग को चोई का फोटो दिखता है। तब योंग को समझ में आता है कि लिफ्ट में उसके साथ में चोई ही था और उसे अब जुंग के लिए भी चिंता हो रही थी। यून के ब्रेस्ट में सबसे महंगा इम्प्लांट लगाने वाला था, वो भी बिल्कुल फ्री में, और इस बात को लेकर यून बहुत ही ज्यादा खुशी थी। अब चोई यून को एनेस्थेसिया देकर बेहोश कर देता है। फिर कुछ देर के बाद में हेड नर्स से किम को पता चलता है कि चोई सुख को लेकर बिना उसे बताए किसी की सर्जरी कर रहा है। चोई ने सभी पेशेंट को भी वापस अपने घर भेज दिया था क्योंकि यून के ऑपरेशन में बहुत ही ज्यादा टाइम लगने वाला था। इस बात से हेड नर्स गुस्सा हो जाती है और वो चोई के पास में जाकर उसे यून की सर्जरी करने से रोकती है। चोई ने यून की पूरी बॉडी पर मार्क किया हुआ था और कोई भी प्लास्टिक सर्जरी और पूरी बॉडी सर्जरी एक ही टाइम पर करना पेशेंट की जान के लिए खतरा हो सकता था। ऊपर से हेड नर्स एक एनेस्थेसिया स्पेशलिस्ट थी, तो चोई ने हेड नर्स को बताना भी सही नहीं समझा था और बिना एनेस्थेसिया स्पेशलिस्ट के किसी भी पेशेंट को एनेस्थेसिया देने से उसकी जान को खतरा हो सकता था और उसे ऑपरेशन के बीच में होश भी आ सकता था। अब चोई फिर भी हेड नर्स की बात नहीं सुन रहा था, तो इसलिए हेड नर्स गुस्से में लॉकर रूम के अंदर चली जाती है। हेड नर्स अपने हस्बैंड को कॉल करके चोई की सभी बातें बता रही थी और वो चोई की पुलिस में रिपोर्ट करके ये जॉब भी छोड़ने वाली थी। अचानक चोई पीछे से आकर फायर एक्सटिंग्विशन से हेड नर्स का सर फोड़ देता है। अब हेड नर्स के मरने के बाद भी चोई उसके फेस पर बार बार वार कर रहा था और वो उसके सर से उसके चेहरे का नामो निशान मिटा देता है। फिर इसके बाद में चोई फिर से ऑपरेशन रूम में जाता है। सुख के पूछने पर वो बताता है कि उसने हेड नर्स को यहाँ से दूर भेज दिया है। सुख को लगता है कि चोई ने हेड नर्स को जॉब से निकाल दिया है और चोई सुख को म्यूजिक चलाने को कहता है। फिर वो सर्जिकल नाइफ से यून के ब्रेस्ट पर कट लगाकर उसकी सर्जरी को शुरू करता है। दूसरी तरफ किम बाथरूम में ही थी, तो इसीलिए उसे हेड नर्स के मर्डर के बारे में पता नहीं चलता है। अब चोई को यून के इम्प्लांट्स बहुत ही छोटे लग रहे थे, तो इसलिए वो सुख को बड़े इम्प्लांट लाने को कहता है। अचानक से सुख देखती है कि यून होश में आ रही थी, तो इसलिए वो चोई को जल्दी से उसकी बॉडी को फिर से सिलने को कहती है। यून का ब्लड प्रेशर भी बढ़ रहा था, लेकिन चोई फिर भी सुख की बात नहीं सुनता है। सुख इतना गलत काम नहीं कर सकती थी, तो इसलिए वो doctor की हेल्प करने से मना कर देती है। तब वो doctor पीछे से आकर एक सर्जिकल नाइफ से सुख का गला काट देता है और सुख वहीं पर तड़प तड़प कर मारी जाती है। अब उसी टाइम पर किम क्लिनिक के अंदर आती है और ऑपरेशन रूम के अंदर से आवाज़ों को सुनकर किम डोर के पास जाकर नॉक करती है। तब चोई डोर को थोड़ा सा खोलकर उसे बताता है कि सुख ने कुछ गिरा दिया था, तो इसी वजह से वहां पर आवाज़ हुई थी। चोई किम को ऑपरेशन पूरा होने तक उसे डिस्टर्ब करने से मना करता है और डोर को बंद कर देता है। किम लॉकर रूम में जाने वाली थी, लेकिन फोन बजने से वो लॉकर रूम के अंदर नहीं जाती है। फोन पर योंग था जो कि चोई के बारे में पूछ रहा था। जब योंग को पता चलता है कि चोई अभी भी क्लिनिक में है, तब वो फोन कट कर देता है और चोई के घर के लिए निकल जाता है। फिर इधर ऑपरेशन रूम में यून आधे होश में आ चुकी थी और दर्द के कारण वो तड़पने लगती है और उसका ब्लड प्रेशर भी अब बढ़ने लगा था।
चोई ने यून के ब्रेस्ट की सिलाई भी ठीक से नहीं की थी, जिससे कि उसका बहुत ही खून निकल रहा था और कुछ ही टाइम में यून तड़प तड़प कर वहीं पर मारी जाती है। चोई पहले तो यून के लिए रो रहा था, लेकिन बाद में वो कहता है कि उसने गलत लड़की को चुन लिया था और उसकी सारी मेहनत बेकार चली गई। यहाँ पर अब डोर कोई भी नहीं खोल रहा था, तो इसलिए योंग पीछे के डोर से घर में घुसता है। घर के अंदर उसे ब्लड के निशान दिखते हैं और उन निशानों का पीछा करके योंग बेसमेंट में जाता है, जहाँ पर उसे जुंग दिखाई देती है और उसे चोई ने बांध के रखा हुआ था। जुंग की बॉडी में चोई ने पॉइजन फ्लावर के जूस को इंजेक्ट किया हुआ था ताकि जुंग धीरे धीरे तड़प तड़प कर मारी जाए। लेकिन सही टाइम पर योंग जुंग को बचा लेता है और उसे वो हॉस्पिटल लेकर जाता है। यहाँ पर किम जूस लेकर ऑपरेशन रूम में जाती है और अंदर की हालत देखकर किम शॉक्ड में थी। चारों तरफ खून ही खून गिरा हुआ था और सुख और जून की डेड बॉडीज वहीं पर पड़ी हुई थी। किम वहां से भागने वाली थी और अचानक उसके सामने चोई आ जाता है। चोई को लगता है कि किम अपने घर गई होगी। अब जब किम ने ये सारे मर्डर देख लेते हैं तो चोई किम को मारने के लिए उसकी तरफ आगे बढ़ता है। जुंग की तरह इमेजिन कर रहा था और वो किम को ही योंग के बारे में बोलकर उसे गालियां दे रहा था। तभी किम अचानक जमीन पर पड़े हुए खून से फिसलकर गिर जाती है और चोई उसके पास में आकर उसका गला दबाने लगता है। जैसे तैसे किम चोई के हाथों पर एक कैंची घुसाकर ऑपरेशन रूम से लॉकर रूम में खुद को बंद कर लेती है। चोई सर्जिकल नाइफ लेकर रूम की तरफ जाता है और रूम के डोर को लात मार मार के तोड़ने की कोशिश करता है। वहीं पर किम को हेड नर्स के खून से लथपथ डेड बॉडी दिखाई देती है, जिसे देखकर किम और भी ज्यादा डर चुकी थी। फिर कुछ ही टाइम में चोई डोर को तोड़कर अंदर घुस जाता है और तब किम फायर एक्सटिंग्विशन पर स्प्रे करती है, लेकिन कुछ ही टाइम के बाद में स्प्रे खत्म हो जाता है। चोई किम के ऊपर फिर से अटैक करता, उससे पहले वो उस फायर एक्सटिंग्विशर को लेकर चोई के सर पर मारकर वहां से भाग जाती है। अब सर के ऊपर चोट लगने के कारण कुछ टाइम के लिए चोई रुक गया था। चोई अपने सभी मर्डर के बारे में सोचता है और एक जगह पर आकर बैठ जाता है। योंग और किम ने पुलिस को इन्फॉर्म कर दिया था, तो इसलिए पुलिस चोई के क्लिनिक और घर दोनों में चोई को पकड़ने के लिए जाती है, लेकिन पुलिस को चोई कहीं नहीं मिलता है। चोई अपने घर के बाहर थोड़ी दूर पर खड़ा था और वहां से सभी के ऊपर नजर रखे हुआ था। चोई का बदला अभी भी पूरा नहीं हुआ था और वो इस तरीके से खुला भी नहीं घूम सकता था। फिर कुछ देर के बाद में जुंग को होश आता है और वो अभी भी चोई से डरी हुई थी। योंग उसे बताता है कि पुलिस को चोई के बारे में सब कुछ पता चल चुका है, उसे पुलिस ही जल्दी पकड़ लेगी। जुंग तब अपनी माँ को याद करके बहुत ही ज़्यादा रोती है, क्योंकि चोई ने उसकी माँ को ब्रूटली तरीके से मार डाला था और उसका मीट भी उसे खिला दिया था। योंग जुंग को संभालता है और उससे प्रॉमिस करता है कि वो हमेशा उसका ख्याल रखेगा। पुलिस चोई के केबिन में जाती है और यहाँ पर मूवी का एक सबसे बड़ा राज खुलता है। चोई के केबिन से पुलिस को 1986 में एक 20 साल वाली पार्क नाम की लड़की की फोटो मिलती है, जो कि बिल्कुल जुंग की तरह दिखाई देती थी। पुलिस को एक साल पहले जुंग की असली फोटो भी मिलती है, जो कि बिल्कुल अलग थी।
मतलब कि चोई ने जुंग को पूरी तरीके से बदलकर पार्क की तरह बना दिया था। अब ये पार्क नाम की लड़की कौन है, ये हमें आगे पता चलने वाला है। अब हम चोई को एक पब्लिक बाथरूम में देखते हैं, जो कि खुद के ऊपर कुछ इंजेक्ट कर रहा था। अब रात को योंग जब कुछ टाइम के लिए बाथरूम में जाता है तो चोई जुंग के पास में आकर उसे कुछ टाइम के लिए पैरालाइज करने वाली मेडिसिन मिला दे, कुछ टाइम के लिए पैरालाइज करने वाली मेडिसिन उसे दे देता है। योंग जब बाथरूम में वापस आता है तो जुंग की हेल्थ धीरे धीरे खराब हो रही थी और योंग कुछ भी समझ नहीं पा रहा था। तभी जुंग योंग के पीछे चोई को देखती है, लेकिन वो योंग को उसके बारे में बोल नहीं पा रही थी। योंग कुछ समझ पाता उससे पहले चोई उसके ऊपर भी पैरालाइज करने वाली मेडिसिन को इंजेक्ट कर देता है। योंग चोई को मारने ही वाला था, लेकिन तभी उसकी बॉडी वहां पर काम करना बंद कर देती है और तब चोई योंग के सर पर लात मार मार के उसकी जान ले लेता है। योंग का सर भी चोई ने हेड नर्स की तरह पूरा खराब कर दिया था। फिर हम देखते हैं कि चोई जुंग को अपनी लाइफ की रियल स्टोरी बताने लगता है। वो उसे बताता है कि जब वो यंग था तो चोई पार्क नाम की एक लड़की से प्यार करता था। दस साल तक प्यार करने के बाद में उसने हिम्मत करके पार्क को प्रपोज किया, लेकिन पार्क ने उसका कोई जवाब नहीं दिया। वो बस उसकी बातों पर हंस दी थी और गुस्से में चोई ने पार्क को मार डाला था, लेकिन उसे अभी भी किसी तरीके से पार्क को हासिल करना था, तो इसलिए उसने जुंग का ही चेहरा पूरी तरीके से सर्जरी से बदल दिया और उसका चेहरा बिल्कुल पार्क की तरह बना दिया था। लेकिन वो ये भी कहता है कि उसे अब जुंग की कोई भी जरूरत नहीं है, क्योंकि उसकी बॉडी को किसी और लड़के ने टच किया है, जो बात चोई को पसंद नहीं आती है। लेकिन चोई अब ये नहीं चाहता था कि उसके पहले प्यार का फेस जुंग के पास में रहे, क्योंकि उसने जुंग को ये फेस दिया था, तो अब वो उससे पार्क का फेस वापस लेना चाहता था। ये कहकर चोई जुंग के फेस पर सर्जिकल नाइफ से कट मारता है। अब कुछ टाइम के बाद में एक पेशेंट को हॉल में जुंग दिखाई देती है। जुंग खून से लथपथ थी और जुंग को देखते ही वो पेशेंट डरकर वहां से भाग रहे थे। सभी पेशेंट और नर्स वहां पर आते हैं और यहाँ पर हम देखते हैं कि चोई ने जुंग के फेस की पूरी चमड़ी को निकाल दिया था और अब जुंग बहुत ही ज्यादा दर्द में थी। पुलिस अभी भी चोई को पूरे शहर में ढूंढ रही थी और चोई एक अंधेरी सड़क पर अकेले घूम रहा था। सीन कट होता है और अब हम देखते हैं कि कहानी एक साल के बाद में शुरू होती है, जहां पर हम देखते हैं कि एक दूसरे प्लास्टिक सर्जन ने युंग नाम के एक लड़के की फुल फेस की प्लास्टिक सर्जरी कर दी थी और आज doctor युंग के बैंडेजेस को निकालता है। युंग फिर अपने चेहरे को देखता है और स्माइल करता है और अगेन हमें एक साल पहले का सीन दिखाया जाता है, जहां पर चोई ने रोड पर सो रहे युंग नाम के एक लड़के का मर्डर कर दिया था। एक भिखारी ने भी इस मर्डर को देख लिया था, लेकिन वो उसे कुछ नहीं कहता है। चोई ने युंग का फेस पूरी तरीके से बिगाड़ दिया था और फिर वह युंग की आईडी अपने पास में रख लेता है। उसके बाद में चोई पत्थर से अपने फेस पर मार मारकर खुद का भी फेस बिगाड़ लेता है। अब फिर वो उसी प्लास्टिक सर्जन के हॉस्पिटल में जाकर उसके फेस को सही करने के लिए हेल्प मांगता है। doctor चोई के पास में मिली हुई जुंग की आईडी देखकर ही उसके फेस की उसी तरीके से सर्जरी कर देता है। अब प्रेजेंट टाइम में चोई युंग का फेस और उसका नाम पाकर बहुत ही ज्यादा खुश था और अब वो अपनी एक नई जिंदगी शुरू करने वाला था। चोई का नया चेहरा हमें इस मूवी में नहीं दिखाया जाता है और इसी के साथ में ये मूवी यहीं पर एंड कर दी जाती है।
तो दोस्तों, इस मूवी को अगर इजीली समझा जाए तो चोई बचपन से ही साइको था, तो इसलिए वो कभी भी खुद को शांत करने के लिए कुछ इंजेक्शन भी लेता था। चोई को अपनी यंग एज में पार्क से प्यार हुआ, लेकिन उसने चोई के प्यार का मजाक उड़ा दिया। गुस्से में चोई ने पार्क को मार डाला था और तभी से चोई को हंसने वाले लोग बिल्कुल पसंद नहीं थे। चोई पार्क को वापस से हासिल करना चाहता था और एक दिन वो सुल के जरिए जुंग से मिला। सुल और जुंग पहले से ही चोई को फंसाने की प्लानिंग कर रही थी ताकि वो उसके पैसे हड़प ले। चोई धीरे धीरे जुंग के करीब आया और एक दिन उसने जुंग को पूरी तरीके से पार्क में और एक दिन उसने पूरी तरीके से जुंग को पार्क में बदल दिया। मूवी की शुरुआत में जुंग की प्लास्टिक सर्जरी हो रही थी और शादी के बाद से ही चोई ने जुंग को पार्क में पूरी तरीके से बदलना शुरू कर दिया था। उसके कपड़े, उसके बाल और उसका बिहेवियर पूरी तरीके से उसने चेंज करवा दिया था, लेकिन किसी और की पर्सनैलिटी जीकर जुंग थक चुकी थी और उसे अपने बॉयफ्रेंड के साथ में आज़ाद जिंदगी चाहिए थी। एक दिन चोई को उसके अफेयर के बारे में पता चल गया था, जिसके बाद वो पूरी तरीके से साइको बन गया। उसने सुल, हेड नर्स, सुख, यून, योंग सभी को अपने गुस्से का शिकार बनाया और उसने अपनी पत्नी जुंग का चेहरा ही छीन लिया था ताकि जुंग को कभी भी खूबसूरती नसीब न हो। और इन सबसे बचने के लिए चोई ने खुद युंग को मार डाला और उसकी आईडी यूज करके खुद का फेस युंग में बदल लिया। किसी को भी शक नहीं हुआ कि वो युंग नहीं बल्कि चोई है, क्योंकि चोई ने अपना फेस पूरी तरीके से खराब कर लिया था। और इस तरह वो अपने पास्ट के सभी क्राइम से आज़ाद हो गया और एक नई जिंदगी शुरू करके वो अपने अगले शिकार की तरफ बढ़ गया था। तो दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको इस साइको doctor की कहानी पसंद आई होगी। आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। और अगर आप इस पूरी मूवी को देखना चाहते हैं तो मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना। मैं वहां पर अपने द्वारा एक्सप्लेन की गई सारी मूवीज को डालता हूँ।